नमस्ते, आप सबको Annpurna चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे lumpcabbagecurry या उलगोबी। उसके लिए हमें चाहिए उलगोबी, प्याज, सरसों, जीरा सरसों, जीरा और गार्लिक का पेस्ट, हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, नमक, तेल, पानी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल दिया है और हमारा तेल जो है ये गर्म हो गया है। अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं और कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, हमारा प्याज का जो कलर है ये चेंज हो गया है। यहाँ पे मैंने उलगोबी को अच्छी तरह से धोकर इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर दी थी। अभी मैं उसे डाल देती हूँ और इसे मिक्स कर लेती हूँ। अभी हम इसके ऊपर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हमें जितना नमक यहाँ पे चाहिए। हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder डाल देंगे। अभी हम यहाँ पे सरसों, जीरा और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिया है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और अभी हम हाफ कप पानी डाल देंगे इसके ऊपर और इसे कवर कर लेंगे पाँच से सात मिनट तक। ये देखिए हो गया है। अभी हम इसके ऊपर कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं। मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिया है। फिर से हम इसे कवर कर लेंगे दस मिनट तक ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। ये देखिए हमारा जो उलगोबी का करी है ये पूरी तरह से बनकर रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार मस्टर्ड पेस्ट देकर। अभी हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं। हम इसे गर्मा-गर्म रोटी या चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आशा करती हूँ मेरी ये रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी।